बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। This is Rizwan Dawar. You watching my YouTube channel Radiology Video by Rizwan Dawar. Today I want to discuss X-rays production. तो स्टार्ट करते हैं। x-ray production बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। जो लोग रेडियोलॉजी के अंदर काम कर रहे हैं कम से कम इनको ये पता होना चाहिए कि एक्सरेज कैसे प्रोड्यूस होते हैं। जी कोई भी पूछे कि एक्सरेज कैसे प्रोड्यूस होते हैं तो आपको जवाब आना चाहिए। अच्छा, एक्चुअली x ray tube का नाम सुना होगा, तो x ray tube जो है उसमें कौन से कंपोनेंट होते हैं तो उसको थोड़ा एलेबोरेट करते हैं। अगर हम कैथोड साइड की बात करें तो कैथोड साइड पे नेगेटिव चार्ज होता है और उसके साथ साथ फोकसिंग कप होता है, फिलामेंट्स होते हैं जी। और एनोड साइड की अगर हम बात करें तो वहाँ पे हमारे साथ एनोड होता है, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है और उसके ऊपर फोकल स्पॉट लगा होता है। अच्छा, ये अब ये कैसे काम कर रहा है, एक्सरेज कैसे प्रोड्यूस होते हैं, तो आज हम सिर्फ कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज की बात करते हैं। x ray tube में जब हम करंट देते हैं, यानी जब हम एम ए एस को बढ़ाते हैं, अच्छा, तो हमारे साथ कैथोड साइड पे फिलामेंट्स लगे होते हैं, वहाँ पे थर्मियोनिक इमिशन स्टार्ट हो जाता है। थर्मियोनिक जितनी करंट को हम बढ़ाएंगे थर्मियोनिक इमिशन बढ़ेगी। अगर थर्मियोनिक इमिशन ज़्यादा हो रहा है तो थर्मियोनिक इमिशन के साथ साथ वहाँ पे इलेक्ट्रॉन इजेक्शन भी ज़्यादा होगा। जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हो रहा है उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन पेयर कहाँ पे जाएंगे, एनोड साइड पे जाएंगे। अच्छा, तो फिलामेंट का आप लोगों को पता चला कि हमारे साथ फिलामेंट्स के अंदर ही थर्मियोनिक इमिशंस होते हैं। फिर फिलामेंट्स भी दो टाइप्स के हैं, small filaments and large filaments. फिर फोकसिंग कप की हम बात करते हैं। फोकसिंग कप पे नेगेटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन जो प्रोड्यूस होते हैं वो भी नेगेटिव चार्ज होता है। तो आप लोगों ने पढ़ा है कि opposite charge attract each other and same charges repel each other. तो इलेक्ट्रॉन जो प्रोड्यूस हो रहे हैं यानी प्रोजेक्टाइल इलेक्ट्रॉन, उस पर भी नेगेटिव चार्ज, फोकसिंग कप पे भी नेगेटिव चार्ज, तो वहाँ से इनको रिपेल करता है, इनको पतवे देता है ताकि वो स्ट्रेट जाए एनोड पे स्ट्राइक करें। अच्छा, एनोड पे हमने बात की फोकल स्पॉट की।
तो फोकल स्पॉट एक्चुअली हम फोकल स्पॉट को actual source of X-ray production कहते हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन आते हैं फोकल स्पॉट पे लगते हैं और उस इलेक्ट्रॉन से जो एनर्जी लॉस होती है उनको हम एक्सरेस कहते हैं। तो अभी हम डिस्कस करते हैं कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेस। कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेस कैसे प्रोड्यूस होते हैं। प्रोजेक्टाइल इलेक्ट्रॉन आता है कैथोड साइड से। एनोड किस चीज़ से बना है, कौन सी मटेरियल से? टंगस्टन से। तो टंगस्टन मटेरियल की एटॉमिक नंबर जो है वो 74 है। तो अभी हम बात करेंगे के शेल की। तो टंगस्टन के के शेल की बाइंडिंग एनर्जी जो है वो 69 बाइंडिंग एनर्जी है। अच्छा, जो प्रोजेक्टाइल इलेक्ट्रॉन आ रहा है जी एक टंगस्टन एटम के साथ इंटरेक्शन में, वो के शेल से इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर रहा है। अच्छा, जो इलेक्ट्रॉन रिमूव हो रहा है तो वहाँ पे वैकेंसी खाली हो जाती है, यानी एटम आयोनाइज हो जाता है और वहाँ पे वैकेंसी क्रिएट हो जाती है, यानी एम्प्टी स्पेस क्रिएट हो जाता है। तो उसको ये मतलब अननेचुरल स्टेट है, तो उससे फील करने के लिए दूसरे शेल से इलेक्ट्रॉन आता है। फिर जब ऊपर शेल से नीचे की तरफ आते हैं, यानी एल से के की तरफ या एम से आ, के की तरफ या एन से के की तरफ, तो इनको हम कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज कहते हैं। क्योंकि जब अपर शेल से नीचे शेल की तरफ इलेक्ट्रॉन आएगी तो उससे कुछ एनर्जी लॉस होगी, उस लॉस ऑफ एनर्जी को हम कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज कहते हैं। अच्छा, वो कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज जो है, के शेल जो है कोई भी एक्सरेज है इसको, मतलब कोई भी इलेक्ट्रॉन जो है अपर शेल का अगर उसको पील कर रहा है तो हमारे साथ क्या होगी, हमारे साथ एनर्जी लॉस होगी, उस एनर्जी को हम कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज कहते हैं। अच्छा, अगर के शेल को पील कर रहा है तो हम के कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज को कहेंगे। अगर हमारे साथ वैकेंसी क्रिएट होती है एल शेल के अंदर, फिर एल शेल जो है अपर शेल जो है उसको पील कर रहा है तो हम फिर एल कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज को कहेंगे। लेकिन याद रखें टंगस्टन एटम के अंदर, क्योंकि टंगस्टन एटम हम यूज़ कर रहे हैं x ray tube के अंदर, के शेल के अलावा इमेजिंग में मतलब डायग्नोस्टिक इमेजिंग में इसका कोई वैल्यू नहीं होता है। क्योंकि आप के शेल को देखें तो के शेल के बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा होती हैं as compare to L shell, M shell. जितनी आप ऊपर की तरफ जाएंगे बाइंडिंग एनर्जी जो है वो कम होती जाएगी, इससे जो एक्सरेस प्रोड्यूस होगी वो कम एनर्जी के होंगे। अच्छा, फिर कम एनर्जी के एक्सरे जो प्रोड्यूस होते हैं तो बॉडी के अंदर ऑब्जर्व होते हैं, तो हमारे काम के नहीं होते। तो इस वजह से के कैरेक्टरिस्टिक एक्सरे जो है वो सिर्फ डायग्नोस्टिक वैल्यू रखते हैं, हम डायग्नोसिस के अंदर यूज़ करते हैं। अच्छा, तो समराइज़ करता हूँ यहाँ पे जी, प्रोजेक्टाइल इलेक्ट्रॉन आएंगे, के शेल के साथ स्ट्राइक में के शेल से इलेक्ट्रॉन को रिमूव करेंगे, जिसको हम आयोनाइजेशन कहते हैं, क्योंकि एटम पे चार्जेस आई जाएगी। जी, जो वैकेंसी क्रिएट होती है वो अननेचुरल स्टेट होते हैं। फिर इनको फिल करने के लिए दूसरे शेल से इलेक्ट्रॉन नीचे उस शेल में आता है और उसके नतीजे में एनर्जी इमिट होता है और उस एनर्जी को फिर हम कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेस कहते हैं।